नमस्तों दोस्तों मैं आश्मनी कुमा सरकार और आप देखरें टेक्निकल आसता दोस्तों आज मैं आपके लिए लेक्या हूँ क्रोमा कंपानी का एक टेबिल फेन और यह जो फेन है यह मैंने मंगवाए फिलिपकर्स है और इसका प्राइज है आपका 1,990 रूपीज मतलब अलमस्ट 2,000 रूपीज तो यह जो टेबिल फेन है एक टेबिल फेन से थोरा सा छोटा है और यह कॉंप्लिटली प्लास्टिक से बनाए गया है और इसका मोटर को छोड़के बाकि सारे आपका प्लास्टिक कहा है यह जो क्रोमा फेन है इसमें आपको 3 स् सेट्इंग कर सकते हैं नंबर वान है वह आपका लोकीज में में और नंबर टू आपका में स्थाम्टिक में मैं है और नंबर यो है में स्थाम में इश कमासित ждए यह इना दूर कहला आपको फिल कनी इतना दो नों और इसका warranty claim करने के लिए आपको इसका toll fee number भी दिया गया है, customer care number और साथ में आपका email address भी दिया गया है, और साथ में आपका SMS करने के लिए भी option दिया गया है, मैं सारे details वीडियो के description में दे दूँँगा, वहाँ से आप इसको check out कर लिजेगा, तो box देखने में ऐसा है, box के इस तरह में सारे details दिया गया है, यह जो फैन है, यह आपका 45 watt का है, और इसमें सारे details दिया गया है, 3 speed control and 90 degree tilt option है, मतलब आप 90 degree इसको tilt कर सकते हैं से करके, मतलब हार एक step है, उसका बाद इसमें लिखिया है, super quiet operation, मतलब आप इसको super silent, मतलब यह जो फैन है, जब यह चलता है, बिल्कुल आवाज नहीं करता है, एकदम silent है, और इसमें धेया है thermal safety for motors, मतलब इसका जो motor है, इसमें आपको thermal safety का features मिल रहा है, मतलब ज्यादा गरम नहीं मिलेंगे, मतलब हो सकता है कि उस fan का आपका जो motor है, वो copper learning ना मिले, thermal features उसमें नहीं भी हो सकता है, इस fan का speed काफी अच्छा है, 3.5 meter तक यह air throw कर देता है, तो इस fan को मैं टेस्टिंग करके भी दिखाऊंगा, तो सबचे पहले इस fan का size के बारे में बता देता हूँ, इसका जो height है, मतलब नीचे से लेके यहां तक, यह आपका 42 cm है, और इसका जो wide है, वो आपका 39 cm, और इसका जो diameter है, मतलब इसका जो diameter है, वो है आपका 33 cm, और बाहर से मैं इसको measure करूँ, तो 38 है, और यहां तक measure करूँ, तो 39 है, और height इसका 42 है, इस fan को पकरने के लिए पिछी का इस तरब एक area भी दिया गया है, यासे आप इस area में पकरके आप इसको hold कर सेकता है, आराम से, और इसका जो weight है, वो है आपका 2 kg weight, इतना भारी भी नहीं है, और इतना हलका भी नहीं है, और इस fan का जो blade है, 3 blade मिलता है आपको, और हर एक blade का size जो है, वो आपका 30 cm का है, और blade प्लास्टिक का है, मतलब ABS material का है, यह सारे fan जो है, वो ABS material से बनाया गया है, और इस fan में आपको wall mount करने का भी सुभीधा दिया गया है, आप अगर यहापर देखेंगे, दो hole आपको देखने का मिलेंगे, यहापर एक तो और यहापर एक तो, यह दो hole में आप इसको लगा के इसको आप wall mount भी कर सकते है, हलका है, इतना भारी भी नहीं है, और इस fan का model number जो है, वो आपका CRF0026, तो fan को मैं चारो तरफ घुमा के दिखाता हूँ, यह दिखिए, तरफ पास से दिखा ज़ता हूँ, यह back side में है, पकाने के लिए अच्छा सा जगा दिया गया है, और यह इसका जो look है, वो काफी अच्छा है, और नीचे का तरफ यह दू hole दिया गया है, एक A और एक A, और इसका जो power cable है, power cable का land जो दिया गया है, वो आपका 1.65 meter दिया गया है, और इस fan को आप खोल भी सेकते है, अगर आप इस fan को cleaning करना चाते है, तो पीछे का तरफ आपको 4 screw म आपको यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, चार इसको खुलने पे, आपका front side में जो यह grill है, यह आपको निकल जाएगा, और उसका बाद आप इसका blade भी खोल सेकते है, उसका बाद आप यह जो 3 speed knob controller है, इसको भी आप खोल सेकते है, और side का जो यह stand है, इसको भी आ लगाया, यह जो फीटा है, यह आपका past foot का है, मतलब past feet तक यह आपका हवा अराम से छोल रहा है, single speed में, अभी मैं सिप 1 में दिया हूँ, अभी यह जो फीटा है, यह आपका 3 feet का है, इसको भी मैं दिखाता हूँ को, यह देखिए, अभी दिखिए, single speed में यह कितना camera तक पहुच गया है, अभी मैं तीन नमर में देता हूँ, high speed में, अभी मैं दो नमर में, अभी मैं एक नमर में, तो इसका speed काफी अच्छा है, 3.5 मीटर तक यह पहुचा देता है, हवा, अभी मैं आपको 2 feet का फीट ही लगा कर देखाना हूँ, यह आपका 2 feet का फीट ही है, जो single speed है, वो आपका 2 feet तक अराम से पहुचा देता है, 3 feet तक, वह देखिए मैं, तो यह जो फैन है, इसका speed काफी अच्छा है, आप इसे ले सेकते हैं, और मेरा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और जिसने इसने मेरे चैनल का अभी तेख सब्सकाइब नहीं किया है, जल से लिए सब्सकाइब कर लिए, जय हीं मनवात रहां।